असलाम लेकुम डियर स्टूडिंस कैसे हैं आप लोग स्टूडिंस आज क्योंके आपके होने वाले हैं एक्जाइम्स ठीक है तो मैंने ऐसा किया है कि आपका जो कोड है 248 ठीक है इसकी एसाइमेंट्स तो मैं अल्रडी आप लोग के लिए बना चुकी हूं अपलोड कर चुक है आपके सामने रख दूँ आप उन इंपॉर्टिंस को देख ले ठीक है तो इन्शालला आप इतने क्वेस्टिंस की तैयारी कर लेंगे तो मुझे उमीद है कि आपका 100% पेपर एक्टेम्ट हो जाएगा लेकिन अगर आप इंपॉर्टिंस तैयारी कर रहे हैं तो अपना प्रीवियस कोई सा भी उठा के ना पेपर वो आप देख लें तो वो आपके लिए ज्यादा बेहतर है ठीक है आपको अराम से मिल जाएगा ठीक है आप गूगल पे लिखने ओल्ड पेपर्स अफ एयाई ओयू या आप ऐसा करें कि आप वहां पे एक वेबसाइट है उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी तो आप उस लिंक पे जाके आप अपना अराम से अपने subject अपना जो भी subject code है उसको लिख के उसके हसाब से अपना program सिलेक्ट करें फिर अपना code सिलेक्ट करें और फिर वो आपका relevant paper मिल जाएगा आप वहां से अपन old papers भी देख सकते हैं ठीक है अच्छा उसके इलावा आपकी book में से मैंने thoroughly पूरी book को देखा है कि जो बहुत most important questions है वो मैं लखने लगी हूँ ठीक है मैं ये नहीं कहती कि इसके इलावा कुछ नहीं आएगा ठीक है लेकिन ये अगर आप कर लें तो इन्शालला आपका 100% paper attempt हो जाएगा अच्छा जी exercise आपकी है चैप्टर 1 में exercise 1.1 इसके काफी सारे questions है वो students को अक्सर यह होता है कि इतने ठीर सारे questions एक exercise में तो अब इसमें से क्या important और क्या unimportant ठीक है तो इसके कुछ questions में लिख रही हूँ ये questions आप कर लें इन्शालला आपका ये हो जाएगा paper ठीक है अच्छा 1.1 में से आप कर लें question number 14 21, 24, 27, 28 ठीक है exercise 1.2 में से आप कर लें question 16 19, 19, 22 ठीक है और exercise 1.3 में से आप कर लें question 8, 9 अच्छा इसी तरह आप second chapter पर आजाएं second chapter का 2.1 को रहने दें ठीक है least important है इसलिए इसको छोड़ दें exercise 2.2 को ले लेते हैं 2.2 में से आप कर ले question number 8 9 9 12 ठीक है इसलिए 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 आप कर लें इसलिए इसलिए आप कर लें आप कर लें 2.3 का question 18, 19 and 20 ठीक है? 18, 19, 20 ठीक हो गया Then exercise 2.4 पर आ जाते हैं 2.4 का आप कर लें Question 17 and 20 ठीक है students Then आप कर लें exercise 2.5 को भी ठीक है? 2.5 में से आप पूरी exercise ना करें आप अगर question number 19 और 20 को कर लें इंशालला इस exercise में से यही दोनों question आएंगे according to my guess, my observation ठीक है? Okay जी, question है आपका next exercise है, next आपकी exercise है exercise 3.1 3.1 में से आप कर लें question 13, 14 and 15 ठीक है? exercise 3.2 question number 9 and 10 ठीक है? इसी तरह exercise exercise आप लें, next 3.4 ठीक है? 3.3 को रहने दें question 15, 16 and 17 ठीक है? 3.3 जो है न वो मैंने छड़वा दिये ठीक है? अच्छा 3.5 question 8, 10 and 12 exercise 3.6 3.6 में से आप कर लें question 11 and 12 आगे आजाते हैं exercise 4.1 पर 4.1 में से आप कर लें question number 12 and 13 ठीक है? दो question कर लें अच्छा 4.2 में से आप कर लें 4.2 exercise 4.2 ठीक है? इस में से आप कर लें question number 9 12 and 15 ठीक है? students next है आप का exercise आगे यह आपकी 5.5 चैप्टर ठीक है? फिफ्ट चैप्टर को हम कर लेते हैं यहाँ पर हमारे पास space नहीं है हम new file ले लेते हैं ठीक है? अच्छा जी, new file पर हम आगे हैं यहाँ पर हम फिफ्ट चैप्टर पर आजाते हैं exercise 5.1 12, 13, 19 and 20 ठीक है? 5.2, 6, 11 and 12 5.3, 4 and 5 ठीक है? 4 and 5 मैं 5 को जरा clear कर देती हूँ ठीक है? ठीक है? देन 6 चैप्टर आगया है 6 चैप्टर में 6.12 को आप रहने दें ठीक है? 6.3 पर आजाते हैं इसी तना 6.4 कर ले 6.4 का question number 5 कर ले और question number 6 कर ले that's all खाफी है देन 6.5 पर हम आते हैं 6.5 का आप कर लें students एक मिनट में exercise भी mention कर दो exercise 6.5 6.5 का आप कर ले question 4 5 बस सफिशिएंट है अच्छा 6.6 का आप question number 4 कर ले ठीक है? and 7.3 का आप कर ले question 5 question 6 and question 7 ठीक है? 7.3 का question number 5 question number 6 and question number 7 now students हम आते हैं chapter number 8 की तरफ ठीक है? तो chapter 8 में देख लेते हैं chapter 8 में just 8.1 में आप आते हैं 8.1 है हमारे पास तो इस में से हम कर लेते हैं question number 8 15 17 and 18 9.1 पे आते हैं 9.1 का हम कर लेते हैं exercise 9.1 ठीक है? इसका हम कर लेते हैं question number 3 8 9 10 बस इससे ज्यादा करने की ज़र होते हैं इसमें से आपका पेपर बनेगा 9.2 question number 8 9 18 and 19 9.3 पर आई exercise 9.3 question number 7 and 8 that's all students जितने questions मैंने आपको इससे पहले बताए हैं इंशालला अगर आप इतनों को कर लेते हैं तो मुझे उमीद है कि आपका 100% पेपर हो जाएगा इसके इसके इलावा मैंने आपको बताया है कि पेपर से पहले एक तफ़ा पेपर को देख लेना ज्यादा बेहतर होता है इससे अकसर confusion नहीं होती अकसर समटाइम ऐसा होता है कि students जो है ना पेपर देखके बगार वज़ा के ही confused हो जाते हैं हाला कि उनको पेपर आ रहा होता है लेकिन confusion जो है ना confusion आपको पेपर attempt करने में बहुत ज़्यादा mistakes का बाइस बनती है so कोशिश करें कि बिल्कुल confused ना हो बिल्कुल ना डरें रिलैक्स होके पेपर करें नीट पेपर करें ठीक है writing का इतना issue नहीं होता maths में लेकिन neatness का at least teacher को समझ ज़रूर आए कि आप क्या लिख रहे हो अब आप कहिए नहीं कि आप four लिख रहे हो और वो इस अंदास दे लिख रहे हो कि वो nine लगे ठीक है तो इस तरह नहीं होना चाहिए नहीं कि वो समझ आना चाहिए कि आप लिख क्या रहे हो ठीक है okay students that's all मेरी दुआ है कि आपका पेपर बहुत अच्छा हो best of luck